हे गाइस आज से मैं एक न्यू Korean Drama स्टार्ट करने वाली हूँ, जो कि हाल ही में ही रिलीज हुआ है और इस ड्रामा का नाम है The Deal. ये बेसिकली एक सस्पेंस मिस्ट्री थ्रिलर सीरीज है। अगर आप लोगों को सस्पेंस वाले सीरीज देखना पसंद है तो आप डेफिनेटली इसको देख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के कहानी शुरू करते हैं। कहानी शुरू होती है और हम दो फ्रेंड्स को देखते हैं, जिसमें से एक का नाम जुनसंग होता है और दूसरे का नाम जेहो होता है। पता चलता है कि जुनसंग रिसेंटली अपनी मिलिट्री सर्विस कंप्लीट करके वापस आ चुका था। यहाँ पर वो दोनों किसी का वेट कर रहे थे, लेकिन तीसरे दोस्त ने लास्ट मोमेंट पर कैंसिल कर दिया था। तभी जेहो बताता है कि उसका एक और फ्रेंड है जो आज रात उन्हें ज्वाइन करने वाला है। जिस फ्रेंड के बारे में वो बता रहा था उसका नाम मिनवू होता है और वो उन दोनों का पुराना क्लासमेट था। थोड़ी ही देर में मिनवू वहाँ पर पहुँच जाता है। मिनवू उन दोनों से कहता है कि उसको 12 बजे से पहले घर पहुँचना है, वरना उसकी मॉम टेंशन लेगी। वो दोनों उससे कहते हैं, हम तुम्हें 12 बजे के पहले टैक्सी में बिठा देंगे। यहाँ से कहानी आ जाती है नेक्स्ट मॉर्निंग। जुनसंग जैसे ही उठता है तो उसे अंदर वाले कमरे से आवाज आ रही थी। वो बहुत डर जाता है। वो जेहो को उठाने लग जाता है और उसको बताता है कि लगता है कि वो उठ चुका है। अब वो दोनों अच्छे से पूरे घर को पैक करते हैं। जुनसंग जैसे ही उस अलमारी को खोलता है तो उसके अंदर से एक लड़का बाहर निकलता है जिसको उन दोनों ने बंद करके रखा था। यहाँ से कहानी आ जाती है बारह घंटे पहले, जब वो तीनों ड्रिंक करने के लिए बैठे हुए थे। वो दोनों तो अभी भी होश में थे, लेकिन मिनवू पूरी तरीके से ड्रंक हो चुका था। पता चलता है कि मिनवू के डैड की डेथ बहुत साल पहले ही हो गई थी और वो अपनी मॉम के साथ रहता था। जेहो जुनसंग से पूछता है, तुम्हारे फ्यूचर का क्या प्लान है? क्या तुम अपने डैड के रेस्टोरेंट में काम करने वाले हो? तो जुनसंग बताता है, बहुत साल पहले वो एक जगह पर पार्ट टाइम जॉब करता था। वहाँ पर उसके साथ एक आदमी था जो हमेशा अपने मोबाइल में कुछ करता रहता था। ये सब देखकर जुनसंग बहुत ही क्यूरियस हो जाता है। वो उस बंदे से पूछता है कि तुम क्या देखते रहते हो? तो वो लड़का कहता है, ये पैसे कमाने का एक तरीका है जिससे तुम कम टाइम में बहुत सारे पैसे कमा सकते हो। ये सब देखकर जुनसंग भी वो सब स्टार्ट कर देता है। शुरू शुरू में उसे बहुत सारे पैसे आ रहे थे। वो उस चीज में इतना ज्यादा इन्वॉल्व हो गया कि एक दिन उसने सारे पैसे दांव पर लगा दिए, जिसकी वजह से उसका सारा पैसा डूब गया। इसलिए फाइनली उसने सब कुछ बंद कर दिया। तभी उसका फ्रेंड कहता है, मुझे इस गेम के बारे में सारा नॉलेज है, तुम एक काम करो, तुम सारे पैसे मुझे दे दो, जितना भी प्रॉफिट आएगा मैं तुम्हें वापस कर दूंगा। इसी चक्कर में जुनसंग ने लोन शार्क से बहुत सारा लोन ले लिया, लेकिन कुछ ही टाइम में उसका दोस्त सारा पैसा लेकर भाग गया और इसी चक्कर में उसके ऊपर बहुत सारा कर्ज है। जेहो उससे पूछता है, तुम्हारे डैड ने सारे पैसे चुका दिए थे ना? यहाँ से सीन आ जाता है फ्लैशबैक में, जब जुनसंग अपनी मिलिट्री सर्विस कंप्लीट करके वापस आ रहा था, तब उन लोन शार्क्स ने उसे किडनैप कर लिया और वो लोग जबरदस्ती अपना पैसा मांगने लग गए। उसने लिया था सिर्फ टेन मिलियन, लेकिन इंटरेस्ट के साथ वो बढ़ते बढ़ते फोर हंड्रेड मिलियन हो गया। फिर वो लोग उसे एक टेबल से बांध देते हैं और कहते हैं, अगर तुमने हमें सारे पैसे नहीं दिए तो हम तुम्हारा सारा ऑर्गन निकाल लेंगे। प्रेजेंट में वो दोनों मिनवू को अपने कंधे पर उठाकर घर लेकर जा रहे थे। घर आकर वो दोबारा से बातें करने लग जाते हैं। जुनसंग जेहो से कहता है, अगर मैंने सारे पैसे नहीं चुकाए तो वो लोग मेरा सारा ऑर्गन निकाल लेंगे। फिर वो बताता है, उसको ऐसा लगा कि उसके डैड ने सारे पैसे चुका दिए होंगे, लेकिन अभी भी बहुत सारा पैसा रह गया है। वो कहता है कि उसे ऐसा लगा मिलिट्री सर्विस से आने के बाद वो अपनी लाइफ नए सिरे से स्टार्ट करेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हो पाया, बल्कि उसकी लाइफ तो बर्बाद हो चुकी है। जेहो उससे कहता है, उन लोगों को जाकर बोलो ये सारा काम इलीगल है। तो जुनसंग कहता है, तुम तो स्कूल टाइम से ही पढ़ने में बहुत अच्छे हो और जल्दी ही तुम डॉक्टर बनने वाले हो। अगर तुम्हारी लाइफ में थोड़ी बहुत गड़बड़ हो भी गई तो तुम्हारा ज्यादा नुकसान नहीं होगा, लेकिन मेरे साथ ऐसा नहीं है। अगर मैंने एक भी गलती की तो सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। यहाँ पर हमें पता चलता है कि जेहो की लाइफ कुछ अच्छी नहीं चल रही थी। जिस कॉलेज में वो पढ़ रहा था वहाँ पर कुछ गड़बड़ हो गया था और वो जल्द ही कॉलेज से एक्सपेल होने वाला है। पता चलता है कि जेहो के साथ और भी लोग थे और उन सारे लोगों ने मिलकर एग्जाम में चीटिंग की थी, लेकिन वो लोग नहीं पकड़े गए और जेहो पकड़ा जा चुका था और इसकी वजह से सिर्फ उसे ही कॉलेज से एक्सपेल किया जा रहा था। लेकिन ये बात वो जुनसंग को नहीं बताता है। उसी टाइम पर मिनवू के फोन पर उसकी मॉम का कॉल आ रहा था। तभी उन्हें याद आता है मिनवू ने उनसे कहा था कि उसे 12 बजे के पहले घर पहुंचना है। जुनसंग उससे कहता है, हम लोग इसे टैक्सी में बिठाकर घर भेज देते हैं। लेकिन तभी जेहो के मन में एक आइडिया आता है। उसे याद आता है कि उसके साथ जितने भी लोग चीटिंग में इन्वॉल्व थे वो लोग आराम से कॉलेज में घूम रहे थे और जेहो एक्सपेल होने वाला है। अब यही सब सोचकर वो मिनवू की मॉम का फोन उठा लेता है। मिनवू की मॉम पूछती है, तुम अभी तक घर क्यों नहीं आए हो? तुमने मुझे बताया भी नहीं कि तुम जा कहाँ रहे हो। जेहो जवाब में बोलता है, तुम्हारा बेटा हमारे साथ है और अगर तुम उसे जिंदा देखना चाहती हो तो दोबारा से यहाँ पर कांटेक्ट मत करना और साथ ही में वन बिलियन वॉन पैसे तैयार रखना, और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो तुम्हारे बेटे की जान भी जा सकती है। ये सब सुनकर जुनसंग को बहुत अजीब लगता है। उसको तो ऐसा लगता है कि जेहो मजाक कर रहा है। वो पूछता है, तुम्हारे कॉलेज में तुम्हें एक्टिंग भी सिखाते हैं क्या? तुम्हारी बातें सुनकर तो मैं डर ही गया। तुमने उनसे वन बिलियन पैसे मांगे और फोन रख दिया, ये कैसा मजाक कर रहे हो? जेहो कहता है, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं सीरियस हूँ। जुनसंग को बहुत गुस्सा आ गया था। वो जेहो के हाथ से फोन छीनने लगता है और कहता है, तुम ऐसा मजाक कैसे कर सकते हो? जेहो कहता है, मैंने तुमसे पहले भी कहा मैं कोई मजाक नहीं कर रहा हूँ। जुनसंग कहता है, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, ये बहुत बड़ा क्राइम है, हम दोनों जेल भी जा सकते हैं। तो जेहो कहता है, अगर उन लोगों ने हमें ट्रैक किया तभी तो हम जेल जाएंगे, अगर हमने मिनवू का फोन बंद कर दिया तो वो लोग हमें ट्रैक नहीं कर पाएंगे। और रही सीसीटीवी की बात, तो वो लोग थोड़ी ना पूरे शहर का कैमरा चेक करेंगे, उनको तो पता भी नहीं है कि मिनवू किस लोकेशन पर आया है और पब के अंदर भी हमने कार्ड से नहीं बल्कि कैश से पेमेंट किया था। जुनसंग कहता है, अगर तुमने अपना ये पागलपन बंद नहीं किया तो मैं खुद ही पुलिस को कॉल करूंगा। तो जेहो कहता है, अगर तुमने पुलिस को कॉल किया तो तुम भी जेल जाओगे, क्योंकि इन सब चीजों में तुम मेरे पार्टनर हो। तुम मिनवू को अपने कंधे पर उठाकर लेकर आए हो, तुम्हें क्या लगता है तुम बच जाओगे? जुनसंग कहता है तुम्हारा दिमाग काम नहीं कर रहा है, तुम ये सब क्यों कर रहे हो? जेहो कहता है अगर हमें वन बिलियन मिल गया तो हम आधा आधा बांट सकते हैं। लेकिन फिर भी जुनसंग मानने को तैयार ही नहीं था। वो मिनवू का फोन छीनने लग जाता है। वो जेहो से कहता है अगर तुमने ये सब बंद नहीं किया तो हमारी पूरी लाइफ बर्बाद हो जाएगी और तुम्हारी लाइफ तो इतनी अच्छी है, तुम ये सब क्यों कर रहे हो? तो जेहो कहता है तुम्हें किसने बोला कि मेरी लाइफ अच्छी है? फिर वो जुनसंग से कहता है तुम्हारे पास पाँच मिनट है, तुम डिसाइड कर लो कि तुम्हें क्या करना है। लेकिन फिर भी जुनसंग नहीं मानता। वो उसके हाथ से फोन छीनने लग जाता है और उन दोनों के बीच में लड़ाई चालू हो जाती है। वो दोनों बुरी तरीके से एक दूसरे को मारने लगते हैं। उसी टाइम पर जेहो उस फोन को फ्रिज के नीचे फेंक देता है और कहता है अगर हमने पूरी जिंदगी भी काम किया तब भी हम इतने पैसे नहीं कमा पाएंगे और मिनवू के पास तो बहुत पैसे हैं, वो इतने पैसों का करेगा क्या? अगर हमने गरीब फैमिली में जन्म लिया है तो इसमें हमारी गलती नहीं है। मिनवू बहुत ही फॉर्चुनेट है कि उसने अमीर फैमिली में जन्म लिया है। तुम्हारे पास पाँच मिनट है, तुम डिसाइड कर लो कि तुम्हें क्या करना है। फिर जेहो एक कन्वीनियंस स्टोर पर आ जाता है और वहाँ पर आकर वो बहुत सारे डक टेप्स और केबल टाइज खरीदता है। इस तरफ जुनसंग को मिनवू का फोन मिल गया था, लेकिन पता चलता है कि उस फोन की बैटरी खत्म हो चुकी थी। अगले सीन में हम मिनवू की मॉम को देखते हैं जो एक एक्सपर्ट से मिलने के लिए आई हुई थी। एक्सपर्ट उनको बताता है तुम्हारे पास दो ऑप्शन है, एक तो तुम पुलिस वालों के पास जा सकती हो और दूसरा ऑप्शन ये है कि तुम इस मैटर को प्राइवेटली डील कर सकती हो। लेकिन प्राइवेटली डील करने का एक नुकसान है, कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर तुमने उनको पैसे दे भी दिए तब भी वो हॉस्टेज को मार देते हैं। दूसरी तरफ जुनसंग उस फोन को चार्ज करके मिनवू की मॉम को फोन करने ही वाला था, लेकिन तभी वहाँ पर जेहो पहुँच जाता है और उसके हाथ से फोन छीन लेता है। फिर वो जुनसंग को रूम से बाहर निकाल कर मिनवू के पूरे बॉडी को डक्ट टेप से बांध देता है और उसके बाद उसकी फोटोज क्लिक करके उसकी मॉम को भेज देता है। इतने में जुनसंग अंदर आकर उसको मारने लग जाता है, पूछता है तुम्हारा दिमाग खराब है क्या, तुम्हें हो क्या गया है, तुम तो ऐसे नहीं थे। इतने में मिनवू होश में आ जाता है और पूछता है कि तुम लोग कौन हो। वो चिल्ला चिल्ला कर हेल्प मांगने लगता है। उसी टाइम पर जुनसंग एक बुक लेकर उसके सर पे जोर से मारता है। पहले तो वो डर ही जाते हैं, उनको लगता है कि वो मर गया, लेकिन जेहो चेक करके बताता है कि वो मरा नहीं है, बस बेहोश हुआ है। जुनसंग कहता है अभी भी देरी नहीं हुई है, हम इसको हॉस्पिटल पहुंचा देते हैं और इसकी मॉम से कह देंगे कि हम लोग ड्रंक होकर मजाक कर रहे थे, मुझे पूरा भरोसा है इसकी मॉम हमें माफ कर देगी। उसी टाइम पर पुलिस वाले वहां पर पहुंच जाते हैं। वो दोनों बहुत डर गए थे। वो मिनवू को वहीं के अलमारी में बंद कर देते हैं। पुलिस वाले उनको बताते हैं कि तुम्हारे नेबर्स ने कंप्लेंट किया है कि यहाँ से बहुत ज्यादा आवाज आ रही थी, क्या तुम दोनों ने लड़ाई की है? जेहो कहता है हमने कोई लड़ाई नहीं की है, बस थोड़ा सा आर्ग्यूमेंट हो गया था। पुलिस वाले कहते हैं हमें तुम्हारा घर चेक करना है, क्या तुम दोनों यहाँ पर अकेले हो? फिर वो कहते हैं घर देखकर ऐसा लग नहीं रहा है कि तुम दोनों ने बस आर्ग्यूमेंट किया है। देखकर ऐसा लग रहा है कि तुम दोनों ने गंदी वाली फाइट की है। तभी वो ऑफिसर कबर्ड की तरफ़ बढ़ने लग जाता है। जुनसंग समझ गया था कि वो बुरी तरीके से फंसने वाले हैं, इसीलिए वो एकदम से जाकर जेहो का कॉलर पकड़ लेता है और वो उसे लड़ने लग जाता है। फिर वो उसे इशारों में कहता है, मुझे हिट करो। वो पुलिस वालों को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए ऐसा कर रहा था। जब पुलिस वाले उन्हें रोकने के लिए आते हैं तो वो उनको भी मारने लगते हैं। जुनसंग जेहो का गला दबाने लगता है। तभी पुलिस वाला उसे बेहोश कर देता है। पता चलता है कि जिन लोगों ने कंप्लेंट किया था वो इनके पड़ोसी थे और वहाँ पर जो भी आवाज़ हो रही थी वो उन्हें सुनाई दे रहा था। वहाँ पर जो लड़की रह रही थी उसका नाम सुएंग था और वो जल्द ही पुलिस ऑफिसर बनने वाली थी। उन दोनों को पता था कि अंदर जाते वक्त उन लोगों ने तीन लड़कों को देखा था, लेकिन पुलिस बस दो ही लड़कों को पकड़ कर ले जा रही थी। ये बात सुएंग को बहुत ही अजीब लगती है। फिर अगले सीन में वो लोग उन दोनों को पुलिस स्टेशन लेकर आते हैं और कहते हैं, हमें रिटर्न में स्टेटमेंट चाहिए, यहाँ पर सब कुछ मेंशन करो कि तुम दोनों क्यों लड़ रहे थे और अगर तुम दोनों का स्टेटमेंट मैच नहीं हुआ तो हम तुम दोनों को जेल में डाल देंगे। अब जुनसंग से कंट्रोल नहीं होता। वो पुलिस वालों को कहता है, मुझे आपको कुछ बताना है। इसके पहले कि वो और कुछ बोलता, तभी वहाँ पर एक दूसरा ऑफिसर आ जाता है और कहता है, एक इमरजेंसी आ गई है। वो कहता है, एक लेडी मिसिंग है, हम उसका फोन भी ट्रेस नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि उसका फोन ऑफ़ है। ये सुनते ही उन दोनों को याद आता है, जेहो ने कहा था अगर हमने मिनवू का फोन बंद कर दिया तो पुलिस वाले हमें ट्रैक नहीं कर पाएँगे। और रही बात कैमरास की, तो फाइव किलोमीटर के रेडियस में बहुत सारे कैमराज हैं और इतनी जल्दी सारा कुछ चेक करना पॉसिबल नहीं है। यही सब सोचकर जुनसंग अपना मन बदल लेता है। फिर पुलिस वाले उन्हें एक वार्निंग देकर छोड़ देते हैं। बाहर आकर वो जेहो से पूछता है, क्या तुम सच में ये करने वाले हो? तो जेहो कहता है, मैंने मिनवू की मॉम को ऑलरेडी उसका फोटो भेज दिया है, अब मैं पीछे नहीं हट सकता। तभी जुनसंग को याद आता है उसे उन लोन शार्क्स को बहुत सारे पैसे वापस करने हैं और उसने एक कॉन्ट्रैक्ट पर साइन भी किया था। अब यही सब सोचकर वो जेहो से पूछता है, तुम श्योर हो क्या कि तुम्हें वो सारे पैसे मिल जाएँगे? और मिनवू का क्या, क्या तुम उसे बाद में जाने दोगे? जेहो कहता है, हम उसे जाने देंगे क्योंकि मेरे पास एक प्लान है। फिर वो दोनों घर आकर मिनवू को कबर्ड से बाहर निकालते हैं और एक बार भी उसे डायरेक्टली बात नहीं करते, बल्कि जेहो एक वॉइस ऐप को यूज करके उसी के थ्रू मिनवू से बात करने की कोशिश करता है। लेकिन मिनवू शांत बैठ ही नहीं रहा था, वो बहुत चिल्लाने लगता है। तभी जुनसंग उसको पकड़ के शांत करता है। अब जेहो उस वॉइस ऐप के थ्रू मिनवू से कहता है, तुम किडनैप हो चुके हो, अगर तुमने कोऑपरेट किया तो हम तुम्हें जाने देंगे। उसी टाइम पर मिनवू जुनसंग का नाम लेता है और कहता है, क्या तुम मुझे बेवकूफ समझते हो? तुम्हें क्या लगा मैं तुम्हें पहचान नहीं पाऊंगा? और इसी सीन के साथ एपिसोड वन यहीं पर खत्म हो जाता है।
एपिसोड टू के शुरुआत में मिनवू कहता है, मुझे पता है कि तुम जुनसंग हो। तुमने क्या मुझे बेवकूफ़ समझ रखा है? तुम्हें ऐसा लगा कि मैं तुम्हें पहचान नहीं पाऊँगा। फिर यहाँ से मिनवू अपनी कहानी बताना स्टार्ट करता है। वो कहता है, उसके पेरेंट्स ने उसको बहुत साल पहले ही समझा दिया था और कहा था, शायद तुम्हें पता नहीं है, लेकिन तुमने बहुत ही अमीर फैमिली में जन्म लिया है और इसी बात का लोग फ़ायदा उठाएँगे, क्योंकि इस दुनिया में अच्छे लोगों से ज़्यादा बुरे लोग होते हैं। और इसी वजह से उसके पेरेंट्स ने ये डिसाइड किया था कि वो उसे किसी अमीरों के स्कूल में नहीं भेजेंगे, बल्कि एक नॉर्मल से स्कूल में ही भेजेंगे। और जब भी उसके दोस्त पूछते थे कि क्या तुम्हारे डैड चेयरमैन हैं, तो मिनवू हमेशा ही झूठ बोल देता था। सारे लोग उसका फ़ायदा उठाते थे और जब भी पैसे पे करने की बारी आती थी तो वो लोग उसे ही पेमेंट करने के लिए बोलते थे और हमेशा उसके क्लासमेट्स उससे पैसे मांगते रहते थे। लेकिन इतना कुछ झेल कर वो पूरे तरीके से तैयार हो गया था। जब भी उसका कोई फ़ायदा उठाने की कोशिश करता था तो वो सामने वाले इंसान की बेइज्जती कर देता था और ऐसे लोगों से डील करते करते वो अंदर ही अंदर बहुत स्ट्रांग हो गया। प्रेजेंट में मिनवू कहता है, मुझे पता है कि तुम जुनसंग हो, इसीलिए अभी के अभी मुझे खोलो और मुझे यहाँ से जाने दो। मुझे बहुत ही अच्छे से याद है, तुम मुझे अपने पीठ पर उठाकर लेकर आए थे। तभी जेहो वॉइस ऐप के थ्रू बताता है, तुम्हारा किडनैप हो चुका है और तुम हमें नहीं जानते हो। मिनवू कहता है, तुम मेरा पेशेंस टेस्ट कर रहे हो और इतना बोलकर वो चिल्लाने लग जाता है। जुनसंग उसको पकड़कर शांत करने की कोशिश करता है। वो जैसे ही उसके नज़दीक जाता है तो मिनवू उसके परफ्यूम के स्मेल से समझ गया था कि वो जुनसंग ही है। तो जेहो बताता है, तुम चाहे कुछ भी बोल लो, हम तुम्हें छोड़ने वाले नहीं हैं। तो मिनवू कहता है, तुमने अभी हम बोला, इसका मतलब तो यही है, तुम दोनों ने मुझे किडनैप किया है। वो एकदम से चिल्लाने लग जाता है, इसीलिए वो लोग उसका मुँह बंद कर देते हैं और ज़ोर से म्यूज़िक लगाकर उसे हेडफोन्स पहना देते हैं ताकि वो इतना ज़्यादा इरिटेट हो जाए और चिल्लाना बंद कर दे। अगले सीन में हम मिनवू की मॉम को देखते हैं, जो एक बहुत बड़ी कंपनी के डायरेक्टर से मिलने के लिए आई हुई थी। वो बताती है कि उसका बेटा किडनैप हो गया है। वो आदमी कहता है, तुम पुलिस को रिपोर्ट करो या फिर एक प्राइवेट इन्वेस्टिगेटर हायर कर लो, लेकिन दोबारा से मुझसे मिलने मत आना। पता चलता है कि वो दोनों साथ में ही बिज़नेस करते थे। तो मिनवू की मॉम कहती है, तुम मुझे ऐसे वार्निंग नहीं दे सकते हो, बल्कि मुझे तुम्हें वार्निंग देना चाहिए। वो कहती है, अगर तुमने मेरी हेल्प नहीं की तो मैं सीधा पुलिस वालों के पास जाऊँगी। मैं उन लोगों को बता दूँगी जो बेसबॉल फेडरेशन का डायरेक्टर है, वो इलीगल स्पोर्ट्स बैटिंग चलाता है। मैं उन्हें सब कुछ बता दूँगी। चॉइस तुम्हारी है, एक तो तुम मेरी हेल्प करो या फिर जेल जाने के लिए तैयार हो जाओ। उनके वहाँ से जाते ही वो अपने असिस्टेंट योंगो को मीनवू को ढूँढने का ऑर्डर देता है। दूसरी तरफ़ जेहो जुनसंग से कहता है, मुझे क्लासेस के लिए जाना है। तो जुनसंग कहता है, हम लोग इतने बड़े प्रॉब्लम में हैं और तुम्हें अपने क्लासेस की पड़ी है। मीनवू को पता चल गया है कि हम दोनों ने उसे किडनैप किया है और तुम ये सारा कुछ कैसे हैंडल करने वाले हो। तो जेहो कहता है, वो शायद हम पे अभी शक कर रहा है, लेकिन फ्यूचर में वो शक नहीं करेगा, हम उसे भरोसा दिला देंगे कि जैसा वो समझ रहा है वैसा कुछ भी नहीं है। फिर वो कहता है, हमें कुछ टाइम तक वेट करना चाहिए, कुछ दिनों के बाद हम उसकी मॉम से पैसे मांगेंगे। वो जैसे ही वहाँ से बाहर निकलता है तो उसे वहाँ पर उसका नेबर मिल जाता है। वो बताता है कि उसी ने पुलिस को कंप्लेंट किया था। वो पूछता है कि तुम्हारे घर पर कल चल क्या रहा था। जेहो कहता है, हमारे बीच में थोड़ा सा आर्ग्यूमेंट हो गया था, लेकिन अब सब कुछ सॉल्व हो गया है। तो ओचुल कहता है, तुम्हें शायद पता नहीं है, तुम लोग वहाँ पर जो भी आवाज करते हो वो मेरे घर में सुनाई देता है। तो जेहो कहता है, इसका मतलब तो ये है कि तुमने किसी के रोने की आवाज भी सुनी होगी, क्योंकि मेरा फ्रेंड बहुत रो रहा था। ओचुल कहता है, मैंने रोने की आवाज सुनी थी। तभी जेहो मन में सोचता है कि कल तो कोई भी नहीं रो रहा था, मैंने तो इससे झूठ बोला, फिर इसने किसकी आवाज सुनी? इसका मतलब तो यही है कि ये मुझसे झूठ बोल रहा है, इसे कुछ भी सुनाई नहीं देता। फिर थोड़ी ही देर में वो अपने मेडिकल कॉलेज पहुंच जाता है। उसी टाइम पर हम देखते हैं जुनसंग उसका पीछा कर रहा था। जेहो सीधा एडमिन ऑफिस पहुंच जाता है और वहां जाकर कोई अपील एप्लीकेशन फॉर्म भरता है। वहां का आदमी बताता है कि तुम्हें अपने प्रोफेसर से स्टैम्प लेना होगा, उसके बिना तुम इस एप्लीकेशन को सबमिट नहीं कर सकते। फिर वो क्लास पहुंचकर अपने प्रोफेसर से बात करने की कोशिश करता है, लेकिन उसका प्रोफेसर उसकी बात नहीं सुनता। वो कहता है, मेरे पास अभी टाइम नहीं है, तुम अपॉइंटमेंट लेने के बाद आना। ये सुनकर जेहो को बहुत गुस्सा आ गया था। वो चिल्लाकर बोलता है, मैं यहाँ पर एक्सपेल होने वाला हूँ और आपके पास टाइम नहीं है। इसलिए प्रोफेसर उसके एप्लीकेशन फॉर्म पर स्टैंप लगा देता है। जेहो उससे कहता है, आपको पता था कि इस चीज में मैं अकेला नहीं था, चीटिंग में पूरा ग्रुप इन्वॉल्व था, तो फिर कॉलेज ने मुझे अकेले को एक्सपेल क्यों किया? बाकी के जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो लोग आराम से कॉलेज में घूम रहे हैं। तो प्रोफेसर कहता है, तुम अकेले इंसान थे जो पकड़े गए, बाकी के लोग पकड़े नहीं गए, तो इसमें गलती तुम्हारी है। तो जेहो कहता है, मैंने सारा एविडेंस सबमिट किया था, जितने भी मैसेजेस और ईमेल्स थे वो एज अ एविडेंस मैंने स्कूल वालों को दिया था, तो स्कूल वालों ने बाकियों को एक्सपेल क्यों नहीं किया? प्रोफेसर कहता है, ये स्कूल है, कोई इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट नहीं है। तुमने ऑनलाइन एग्जाम में चीट किया और प्रोफेसर ने तुम्हें रंगे हाथ पकड़ लिया, और अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारे साथ गलत हुआ है तो तुम एक लॉसूट फाइल करो, दूसरों को परेशान क्यों कर रहे हो? जेहो उससे पूछता है, तुम्हें कितने पैसे चाहिए? फिर वो एक एक करके सारे लोगों का नाम बताता है जितने लोगों ने चीटिंग किया था। वो कहता है, मुझे पता है कि उन स्टूडेंट्स के पेरेंट्स ने कॉलेज वालों को पैसे दिए हैं। फिर वो पूछता है, तुम्हें कितने पैसे चाहिए? क्या 500 मिलियन बस होगा या फिर तुम्हें और पैसे चाहिए? उसी टाइम पर हम देखते हैं जुनसंग बाहर से सब कुछ सुन रहा था। वो समझ गया था कि जेहो को इतने डेस्परेटली पैसे क्यों चाहिए। फिर थोड़ी ही देर में वो अपने डैड के रेस्टोरेंट में मिलने के लिए जाता है। उसके डैड कहते हैं, मुझे केटरिंग का ऑर्डर मिला है, जल्दी ही मैं तुम्हारे लिए भी एक रेस्टोरेंट खोल दूंगा। उसके डैड के वहाँ से जाते ही वहाँ पर जो काम करने वाली लेडी थी वो जुनसंग से कहती है, तुम्हारे डैड की तबीयत बहुत खराब है, उनके पेट में हमेशा दर्द रहता है, इसीलिए उनको हॉस्पिटल लेकर जाओ। अगले सीन में हम उसी आदमी योंगहो को देखते हैं जो मिनवू को ढूंढ रहा था। सबसे पहले वो लोग एक टैक्सी ड्राइवर के पास आते हैं क्योंकि मिनवू ने यहीं से टैक्सी ली थी। जैसे ही वो उस टैक्सी ड्राइवर को देखता है तो वो एकदम से भागने लग जाता है, लेकिन वो भाग कर जाता भी कहाँ। थोड़ी ही देर में वो उसे पकड़ लेता है। टैक्सी ड्राइवर को ये लग रहा था कि ये लोग लोन शार्क्स हैं और अपने पैसे लेने के लिए आए हुए हैं। योंगो कहता है, मैं पैसे लेने के लिए नहीं आया हूँ। फिर वो उसे मिनवू की फ़ोटो दिखाता है और पूछता है, क्या तुमने कल इसे पिक किया था? अगर तुमने मुझे सच बताया तो मैं तुम्हें बहुत सारे पैसे दूँगा। पैसे की बात सुनकर वो बता देता है। वो कहता है, मैंने उसे पिक किया था और वो कंटिन्यूअसली अपने फ़ोन पर किसी को मैसेज कर रहा था और वो बार बार यही बोल रहा था कि उसे जल्दी पहुँचना है। योंगो समझ गया था कि मिनवू अपने किसी दोस्त को ही मिलने गया होगा। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं, सडनली वो गाना बंद हो जाता है। इतने में मिनवू उठ जाता है और वहाँ की बुक्स को यूज़ करके वो अपने फेस पे लगे हुए प्लास्टिक को काट लेता है। फिर वो उस दरवाजे को भी खोल लेता है। तभी वो बाहर एक जैकेट देखता है, जो एक्चुअली में जेहो का जैकेट था। उसे याद आता है कि पिछले रात जेहो ने यही जैकेट पहना था। इस तरफ़ हम जेहो को देखते हैं। तभी उसे वही बच्चे मिल जाते हैं जिन लोगों ने मिलकर उसके साथ एग्ज़ाम में चीटिंग की थी। वो लोग जेहो से सॉरी कहते हैं। तो जेहो पूछता है, तुम लोग सॉरी क्यों बोल रहे हो? मुझे पता है, तुम लोगों के पेरेंट्स ने पैसे भर कर तुम्हें एक्सपेल होने से बचाया है। अगले सीन में हम उसी लड़की सुएन को देखते हैं, जो उन दोनों की नेबर थी। वो फ़िलहाल एक पुलिस ऑफिसर से मिलने के लिए आई हुई थी। वो ऑफिसर बताता है, हमने उनका घर चेक किया था। वो दोनों लड़के बहुत लड़ाई कर रहे थे, इसीलिए हम उन दोनों को यहाँ पर लेकर भी आए थे। तो सुएन पूछती है, क्या उन दोनों के साथ एक और लड़का नहीं था? वहाँ पर तो तीन लड़के थे तो फिर वो तीसरा बंदा कहाँ गया? ऑफिसर बताता है, मैंने वहाँ पर दो ही लड़कों को देखा, वहाँ पर कोई तीसरा नहीं था। फिर सुएन जब रात को पेट्रोलिंग के लिए निकल रही होती है, तभी बाहर उसे एक सीसीटीवी कैमरा दिखता है। दूसरी तरफ़ हम जेहो को देखते हैं, जो एक पीसीओ के थ्रू मिनवू की मॉम को कॉल करता है। वो मिनवू की मॉम से कहता है, मैंने तुमसे पहले भी कहा था, किसी और से कांटेक्ट मत करना और ना ही पुलिस वालों के पास जाना। तो मिनवू की मॉम कहती है, मैंने पुलिस वालों से कांटेक्ट नहीं किया है। जेहो उससे कहता है, हमारी नज़र हर वक्त तुम पर ही है और इस बात को भूलना मत। इस तरफ़ हम देखते हैं, जुनसंग जैसे ही घर आता है तो देखता है कि वो म्यूज़िक बंद हो चुका था और कबर्ड का दरवाज़ा भी थोड़ा सा खुला हुआ था। दूसरी तरफ़ जेहो मिनवू की मॉम से कहता है, कल तक तुम्हें वन बिलियन का इंतज़ाम करना होगा। तो मिनवू की मॉम कहती है, मुझे कम से कम दो दिन लगेंगे पैसों का अरेंजमेंट करने के लिए। जेहो कहता है, तुम्हारे पास सिर्फ़ कल तक का टाइम है, अगर तुमने पैसों का अरेंजमेंट नहीं किया तो तुम मिनवू को नहीं बचा पाओगी। इस तरफ़ जुनसंग देखता है, मिनवू के फेस का जो प्लास्टिक था वो आधा फटा हुआ था। वो एकदम से उस प्लास्टिक को कवर कर देता है। तभी मिनवू उससे कहता है, उसे उसका मेडिसिन चाहिए। उसी टाइम पर उसे पैनिक अटैक आने लग जाता है और उसकी हालत एकदम से खराब हो जाती है। अब जुनसंग जेहो को कॉल करने की कोशिश करता है, पर जेहो का फोन लग ही नहीं रहा था। इस तरफ सुवैन नोटिस करती है कि जेहो अपने घर की तरफ जा रहा था। तभी उसके पास जुनसंग का कॉल आता है और वो एकदम से भागने लग जाता है। ये बात सुवैन को बहुत ही अजीब लगती है। फिर वो जैसे ही घर पहुंचता है तो वो जुनसंग से पूछता है कि मिनवू कहाँ पर है। पता चलता है कि जुनसंग ने उसके फेस का प्लास्टिक हटा दिया था क्योंकि मिनवू को पैनिक अटैक आ रहा था और इस चक्कर में उसने उन दोनों को देख लिया था। इसी सीन के साथ एपिसोड टू यहीं पर खत्म हो जाता है। एपिसोड थ्री के शुरुआत में हम देखते हैं मिनवू ने उन दोनों का चेहरा देख लिया था। यहाँ से हमें पाँच साल पहले का सीन दिखाया जाता है, जब वो तीनों एक ही हाई स्कूल में पढ़ रहे थे। यहाँ पर हम जुनसंग और जेहो को देखते हैं, जो सॉकर खेल रहे थे और जो गोलकीपर बना हुआ था वो और कोई नहीं बल्कि मिनवू ही था। लेकिन जैसे ही बॉल पकड़ने की बारी आती है वो अचानक से नीचे गिर जाता है। सारे बच्चे बहुत डर गए थे, उसे पैनिक अटैक आ रहा था। प्रेजेंट में जुनसंग को याद आ जाता है जो गोलकीपर बना हुआ था वो मिनवू ही था। फिर वो दोनों एक क्लिनिक आ जाते हैं मिनवू के लिए दवाइयाँ खरीदने के लिए। जेहो उससे पूछता है, मैं याद करने की बहुत कोशिश कर रहा हूँ, तुम्हें कैसे पता कि वो मिनवू ही था? जुनसंग कहता है, मेरे पास कोई प्रूफ तो नहीं है, लेकिन मैं श्योर हूँ कि वो मिनवू ही था। जेहो कहता है वो नाटक कर रहा है, उसे कोई पैनिक अटैक नहीं आ रहा है। तो जुनसंग कहता है, अगर वो नाटक कर रहा होता तो पास्ट में भी ये सब नहीं होता, उस दिन भी उसे पैनिक अटैक ही आया था। जेहो उस पर बहुत चिल्लाता है और कहता है, ये सब करने से पहले तुम्हें मुझसे एक बार पूछना चाहिए था। जुनसंग कहता है, मैंने तुम्हें कॉल किया था लेकिन तुम फोन नहीं उठा रहे थे, इसीलिए मुझे उसके फेस से वो प्लास्टिक हटाना पड़ा, वरना वो मर भी सकता था। जेहो कहता है, उसने हमारा चेहरा देख लिया है। तो जुनसंग कहता है, तुमने मुझसे प्रॉमिस किया था कि तुम उसे हर्ट नहीं करोगे। जेहो कहता है, मुझे मेरा प्रॉमिस याद है, लेकिन सिचुएशन अभी बदल चुका है, हॉस्टेज को पता चल गया है कि उसके किडनैपर्स कौन है। अगले सीन में हम उन्हीं दोनों को देखते हैं जो जेहो और जुनसंग के नेबर्स थे। वो पिछले रात का फुटेज चेक कर रहे थे जब जुनसंग और जेहो मिनवू को लेकर जा रहे थे। अब उनको ऐसा लग रहा था कि मिनवू घर के अंदर ही है, पर उन्हें एक बात समझ में नहीं आ रही थी, जब पुलिस वाले उनके घर के अंदर गए थे तो वो उन्हें मिला कैसे नहीं, और उन दोनों ने झूठ क्यों बोला कि वहाँ पर कोई तीसरा आदमी नहीं है। अब उन्हें ऐसा लग रहा था कि कहीं उन दोनों ने मिलकर मिनवू को मार तो नहीं दिया। दूसरी तरफ हम मिनवू की मॉम को देखते हैं जो बैंक में पैसे लेने के लिए आई हुई थी। तभी उनके पास एक इन्वेस्टिगेटिंग डिपार्टमेंट की ऑफिसर आती है। वो पूछती है, तुम्हें अचानक से इतने सारे पैसे क्यों चाहिए? कहीं तुम्हारे साथ कोई स्कैम तो नहीं हुआ है या फिर किसी किडनैपिंग का केस तो नहीं है? तो मिनवू की मॉम मना कर देती है। वो कहती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। इस तरफ हम देखते हैं जुनसंग मिनवू के लिए दवाइयाँ लेकर आया हुआ था।
मिनवू उन दोनों से पूछता है, कहीं तुम दोनों मुझे मारने वाले तो नहीं हो ना? फिर वो जेहो से पूछता है, क्या तुम ये सारा कुछ कंटिन्यू करोगे और तुम दोनों ये सब कुछ क्यों कर रहे हो? जेहो कहता है, हमें पैसों की जरूरत है। मिनवू पूछता है, तुम्हें कितने पैसे चाहिए? तो वो बताता है, उन्हें वन बिलियन चाहिए। ये सुनकर मिनवू भड़क जाता है और कहता है, तुम दोनों ने मेरी मॉम से इतने सारे पैसे मांगे और तुम दोनों को इतने सारे पैसे चाहिए क्यों? जेहो कहता है, वो मैं तुम्हें नहीं बता सकता हूँ। तभी जुनसंग बता देता है कि उसने गैम्बलिंग किया है और जेहो कॉलेज से एक्सपेल होने वाला है, इसी वजह से हम दोनों को पैसे चाहिए, यही रीजन है इसलिए हम दोनों डेस्परेट हैं। तो मिनवू कहता है, क्या डेस्परेट लोग हमेशा क्राइम करने लग जाते हैं, इसीलिए अपने एक्शंस की सफाई देना बंद करो। फिर वो पूछता है, जब तुम दोनों को पैसे मिल जाएंगे तो क्या तुम दोनों मुझे जाने दोगे? कहीं तुम लोग मुझे मारने वाले तो नहीं हो ना? जुनसंग कहता है, ऐसा कुछ भी नहीं है, हम तुम्हें मारने वाले नहीं हैं, बस तुम हमें प्रॉमिस करो कि तुम इस बारे में किसी से नहीं बोलोगे। मिनवू कहता है, ठीक है, मैं इस बारे में किसी से नहीं बोलूंगा और ये मेरा प्रॉमिस है। ये सुनकर जेहो हंसने लग जाता है। तभी मिनवू कहता है, सबसे पहले मुझे कुछ खाने का ला कर दो, कहीं तुम दोनों मुझे भूखा तो नहीं रखने वाले। तुम दोनों ने मेरी मॉम से वन बिलियन पैसे मांगे हैं, तुम्हें मुझे कम से कम खाना तो खिलाना ही पड़ेगा। अगले सीन में हम योंगो को देखते हैं जो मिनवू को ढूंढ रहा था। उसे पता चलता है कि मिनवू के फोन पर कोई भी सस्पिशियस कॉल्स नहीं आया है। फिर वहां से निकलकर वो एक आदमी के पास आता है और कहता है, मैं एक शॉप के बारे में पता लगा रहा हूँ। उस शॉप पर एक मिनवू नाम का लड़का गया था और उसके साथ और भी लोग थे। वो कोई पब या फिर रेस्टोरेंट हो सकता है। तो वो आदमी कहता है, तुम्हें पता है इस एरिया में कितने सारे शॉप्स हैं और मैं ये सब कुछ क्यों करूं? योंगो कहता है, मैं तुम्हें बहुत सारे पैसे दूंगा। तो वो आदमी हंसने लग जाता है और कहता है, तुम्हें पता भी है क्या मैं कितना चार्ज करता हूँ? योंगो उससे कहता है, मैं तुम्हें लास्ट टाइम बोल रहा हूँ, मैं पैसे देने के लिए तैयार हूँ। अब ये सुनकर उस गुंडे को बहुत गुस्सा आ जाता है। वो अपने आदमियों से कहता है, इसको जान से मार दो। थोड़ी ही देर में योंगो के बाकी आदमी भी वहाँ पर आ जाते हैं। उसी टाइम पर उन्हें अंदर से कुछ आवाज आता है। वो जैसे ही वहाँ पर पहुँचते हैं तो योंगो ने सारे गुंडों को मार के गिरा दिया था। इस तरफ जेहो जुनसंग से पूछता है, तुम्हें कैसे पता चला कि मैं कॉलेज से एक्सपेल होने वाला हूँ? जुनसंग कहता है, मुझे तुम्हारा बिहेवियर बहुत ही अजीब लग रहा था, इसीलिए मैंने तुम्हारा पीछा किया। वहाँ पर पहुंचकर मुझे ये सब पता चला। तो जेहो कहता है, इसका मतलब तुम समझ गए हो कि मुझे कितने डेस्परेटली पैसे चाहिए। जुनसंग कहता है, हमने अभी तक डिसाइड नहीं किया कि हम मीनवू के साथ क्या करने वाले हैं। जेहो कहता है, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, हमें उसे मारना ही होगा। मुझे एक सिडेटिव के बारे में पता चला है जो इजीली मुझे यूनिवर्सिटी के हॉस्पिटल में मिल जाएगा। ऐसा करने से मिनवू को बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा। जुनसंग कहता है, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, तुम जिसके बारे में बोल रहे हो वो हमारा फ्रेंड है, जेहो कहता है, क्या तुम्हें सच में उसकी बातों पर भरोसा है? उसने बोला कि वो किसी को नहीं बताएगा। क्या तुम्हें सच में लगता है कि वो किसी को नहीं बताएगा? जुनसंग पूछता है, तुम उसे क्या समझते हो? तो जेहो कहता है, मैं उसे अपना हॉस्टेज समझता हूँ। जुनसंग कहता है, अभी वो हमारा हॉस्टेज है, लेकिन उससे पहले वो हमारा दोस्त है, इसीलिए हम लोग ऐसा नहीं कर सकते हैं। फिर वो कहता है, सबसे पहले उसे कुछ खिला देना, उसने बहुत टाइम से कुछ खाया नहीं है। अगले सीन में हम सुवैन को देखते हैं, जो उसी फुटेज को लेकर पुलिस वालों के पास गई थी। वो कहती है, अंदर तीन लोग गए थे, मैंने अपनी आंखों से देखा है। तो पुलिस वाला कहता है, जब मैंने चेक किया था तो वहाँ पर कोई तीसरा इंसान नहीं था, और अगर तुम सच में इस चीज को रिपोर्ट करना चाहती हो तो एक प्रॉपर एविडेंस लेकर आओ, बिना एविडेंस के मैं कोई भी रिपोर्ट फाइल नहीं कर सकता हूँ। अब वो दोनों एक शॉप में आते हैं। कैमरे में वो देखती है कि जेहो एक पॉलिथीन बैग लेकर जा रहा था, इसीलिए वो उस शॉप का फुटेज चेक करती है। फुटेज में वो देखती है कि जेहो स्टोर के अंदर आकर बहुत सारे डक टेप्स और केबल टाइज खरीद रहा था। रैक पर जितना कुछ भी था उसने सब कुछ खरीद लिया था। सुवेन अपने फ्रेंड से पूछती है, तुम्हारी मॉम के पास बिल्डिंग की मास्टर की होगी, क्या तुम मुझे लाकर दे सकते हो? इस तरफ हम योंगहो को देखते हैं, जिसको पता चल गया था कि मिनवू अपने दोस्तों के साथ कौन से पब में गया था। तभी उसके पास उसके बॉस का कॉल आता है। वो कहता है, मुझे फर्क नहीं पड़ता कि मिनवू के साथ क्या होता है, लेकिन तुम्हें मिनवू की मॉम पर नजर रखना होगा, क्योंकि वो औरत हमारा बहुत नुकसान कर सकती है। अब वो लोग उसी पब में चेक करते हैं, लेकिन उन्हें पता चलता है कि वहाँ पर कोई कैमरा था ही नहीं और उन लोगों ने कोई कार्ड भी यूज नहीं किया था। उसे बस इतना ही पता चला था कि मिनवू दो लड़कों के साथ में है और एक लड़के के जैकेट पर किसी यूनिवर्सिटी का नाम लिखा हुआ था। वो एक्चुअली में जेहो का जैकेट था। दूसरी तरफ हम जुनसंग को देखते हैं, जो अपने घर आया हुआ था। तभी वहाँ पर सारे गुंडे पहुँच जाते हैं, जिन लोगों से उसने पैसे कर्ज पर लिए थे। वो लोग उसे पकड़कर बिल्डिंग से लटका देते हैं। वो गुंडा कहता है, मैं तुम्हें कितने टाइम से ढूंढ रहा हूँ, तुम्हें क्या लगा तुम मुझे बिना पैसे दिए यहाँ से भाग जाओगे? जुनसंग कहता है, मैं तुम लोगों के पैसे वापस कर दूंगा। तो वो गुंडा कहता है, हमें तुम्हारे पैसे नहीं चाहिए, हम तुम्हारे सारे ऑर्गन्स निकाल कर अपने पैसे वसूल कर लेंगे। जुनसंग कहता है, मैं तुम लोगों से सच बोल रहा हूँ, कुछ ही दिनों में मुझे बहुत सारे पैसे मिलने वाले हैं। इस तरफ जेहो मिनवू के लिए खाना लेकर आया था। जेहो उससे कहता है, तुमने हमसे प्रॉमिस किया कि तुम ये बात किसी को नहीं बताओगे, क्या तुम सच बोल रहे थे? मिनवू कहता है, तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है क्या? अगर तुम्हें भरोसा है तो तुम ये सब कुछ क्यों पूछ रहे हो? फिर मिनवू उसे कहता है, मेरे लिए थोड़ा सा सूप लेकर आओ। अब जेहो जैसे ही उसके लिए सूप लेकर आता है तो सूप बहुत ही गर्म था। वो एकदम से उस सूप को उठाकर जेहो के फेस पर फेंक देता है और वहाँ से भागने लगता है। वो बहुत ही मुश्किल से उसको रोकने की कोशिश कर रहा था। अब क्योंकि सूप उसकी आंखों में चला गया था इसलिए उसे कुछ दिख ही नहीं रहा था और वो दोनों बुरी तरीके से लड़ने लग जाते हैं। इस तरफ सुवैन को बिल्डिंग की मास्टर की मिल गई थी। दूसरी तरफ़ मिनवू बाथरूम में छुप गया था। वो वहाँ की खिड़की खोलकर वहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन खिड़की खुली नहीं रही थी और बाहर से जेहो दरवाज़ा तोड़ने लग जाता है। तभी मिनवू को वहाँ पर एक कैंची दिखती है। उस कैंची को यूज़ करके वो सबसे पहले अपने आप को खोलता है और मन में कहता है, तुम दोनों को क्या लगता है? मैं किसी को कुछ नहीं बोलूँगा। तुम दोनों ने मुझे क्या बेवकूफ़ समझ रखा है? अब वो एक प्लंजर लेकर बाहर निकलता है, लेकिन जेहो उसे कहीं नहीं दिखता। उसी टाइम पर वो पीछे से आकर उसके सर पे ज़ोर से मारता है और उसी डंडे से वो उसको पीटने लग जाता है। मीनवू रोने लग जाता है। वो कहता है, तुम पहले ऐसे नहीं थे, तुम्हें हो क्या गया है? स्कूल टाइम पर तुम मुझे कंधे पर उठाकर मेडिकल रूम लेकर गए थे, तुमने मेरी जान बचाई थी। जेहो कहता है, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, वो इंसान मैं नहीं था। इस तरफ़ सुवैन देखती है, जेहो बिल्डिंग से बाहर निकल चुका था, यानी कि मिनवू अकेला था, इसीलिए वो मास्टर की यूज़ करके उनके फ्लैट के अंदर चली जाती है। दूसरी तरफ़ जेहो एक शॉप पर आता है और आकर एक हथौड़ा खरीदता है। इस तरफ़ सुवैन हर जगह मिनवू को ढूंढ रही थी, तभी वो दीवार पर कुछ नोटिस करती है। उसे लगता है कि वो खून है, लेकिन एक्चुअली में वो सूप था जो मिनवू ने जेहो के ऊपर फेंका था। तभी उसे वहाँ के कबर्ड से आवाज़ आती है। इसके पहले कि वो उस कबर्ड को खोलती, तभी वहाँ पर जेहो पहुँच जाता है। सुवैन कहीं भागकर जा नहीं सकती थी, इसीलिए वो अंदर ही कहीं छुप जाती है। जेहो उसे कबर्ड से बाहर निकालता है। उसके हाथ में जो हथौड़ा था वो उसी से मिनवू को मारने लगता है। सुवैन बहुत डर जाती है और डर के मारे उसका मास्टर की वहीं पर गिर गया था। जेहो एकदम पागल सा हो गया था। वो मिनवू को बुरी तरीके से मारने लग जाता है। ठीक उसी टाइम पर जुनसंग भी वहाँ पर पहुँच जाता है और उसे अंदर से चिल्लाने की आवाज़ आती है। वो एकदम से दौड़ता हुआ आकर जेहो को रोकता है और कहता है, तुम ये सब क्या करने की कोशिश कर रहे हो? तुम्हारा दिमाग खराब है क्या? जेहो कहता है, मेरा चेहरा देखो, इसने मेरे फेस पर गरम गरम सूप फेंक दिया। अगर हमने इसे ज़िंदा छोड़ दिया तो ये रुकने का नाम नहीं लेगा। इतना बोलकर वो मिनवू को दोबारा से मारने लग जाता है। जुनसंग उसको रोकने की बहुत कोशिश कर रहा था, लेकिन जेहो पूरी तरीके से पागल हो गया था। सुवैन बाहर से सब कुछ सुन रही थी। वो वहाँ से भागने की कोशिश करती है, लेकिन ठीक उसी टाइम पर मिनवू चिल्लाकर बोलता है कि जो पैसे तुम लोग मेरी मॉम से लेने की कोशिश कर रहे हो, वो पैसे हम वन बिलियन से टेन बिलियन कर देते हैं। ये सुनकर सुवैन एकदम से शॉक हो जाती है। मीनवू कहता है, वन बिलियन से क्या होगा? मैं तुम लोगों को टेन बिलियन दिलवाऊँगा। मुझे पता है तुम दोनों को पैसों की जरूरत है। अगर तुम्हें टेन बिलियन मिल गए तो तुम्हें जिंदगी भर कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। वो कहता है, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, तुम लोग बस एक बार मेरी बात सुन लो, उसके बाद तुम्हें मेरे साथ जो भी करना है तुम कर सकते हो। लेकिन जेहो उसकी बात नहीं सुनता और उसको जोर से हिट करता है और इसी सीन के साथ एपिसोड थ्री यहीं पर खत्म हो जाता है।
एपिसोड फोर के शुरुआत में मीनवू अपनी कहानी बताता है। वो कहता है, उसके डैड एक बहुत ही बड़े इन्वेस्टमेंट कंपनी के फाउंडर थे। उन्होंने बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट किया था और एक बार उसके डैड उसे एक कंटेनर यार्ड के पास लेकर आए थे। उस स्टोरेज कंटेनर के अंदर एक सेफ़ था। वो बताता है, उसके डैड बहुत सारे इलीगल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व थे और उस टाइम पर जहाँ पर वो खड़ा था, वहाँ पर बहुत सारे पैसे थे। एक्चुअली में ऐसा कुछ भी नहीं था। वो झूठ बोल रहा था। वहाँ पर तो बस मिनवू की बचपन की मेमोरीज थी, जो उसके डैड ने उसके लिए रखी थी। वहाँ पर कोई पैसा था ही नहीं। प्रेजेंट में वो कहता है, मैं तुम दोनों को वो सारा पैसा दे दूँगा। ऐसा पैसा जिसके बारे में किसी को पता तक नहीं है। जेहो कहता है, मुझे पूरा भरोसा है, ये झूठ बोल रहा है। वहाँ पर कुछ भी नहीं है। मीनवू कहता है, मैं ऐसे कंडीशन में झूठ क्यों बोलूँगा? तुम खुद ही सोच कर देखो। जेहो कहता है, तुम मुझे दोबारा से बेवकूफ़ नहीं बना सकते हो। तुमने पहले भी प्रॉमिस किया था कि पैसे मिलने तक तुम चुपचाप बैठोगे, लेकिन थोड़ी देर पहले तुमने क्या किया? तभी जुनसंग कहता है, इसका मतलब तो ये है कि हमें मीनवू को मारने की ज़रूरत है ही नहीं। ये तो वैसा हो गया कि किडनैपिंग कभी हुआ ही नहीं था। सबको तो यही लगेगा कि मीनवू ने अपनी किडनैपिंग खुद ही करवाई। मीनवू कहता है, तुम सही बोल रहे हो, मैं भी यही बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। हम तीनों सारे पैसों को स्प्लिट कर लेंगे और हम पार्टनर्स बन जाएँगे। उसी टाइम पर सुवैन सब कुछ सुन रही थी। फिर अगले सीन में जेहो एक पीसीओ के पास आकर मीनवू की मॉम को कॉल करता है। वो बताता है कि कल एक स्टेशन पर 11 बजे सारे पैसे लेकर पहुँच जाना। मीनवू की मॉम अपने असिस्टेंट को बताती है कि कल मैं अकेले ही जाऊँगी, लेकिन पुलिस को अलर्ट कर देना, क्योंकि हमें प्लान बी की ज़रूरत है। साथ ही में वो कहती है, डायरेक्टर को कुछ भी मत बताना। उनके वहाँ से जाते ही उनके असिस्टेंट डायरेक्टर को मैसेज करके सब कुछ बता देती है। सीन शिफ्ट होता है नेक्स्ट मॉर्निंग, जहाँ पर जेहो अपने लिए एक बर्नर फ़ोन खरीद रहा था और इसी फ़ोन से वो मिनवू की मॉम से कांटेक्ट करने वाला था। फिर थोड़ी देर में जब वो घर वापस आता है तो जुनसंग उससे कहता है, मिनवू ने हमें जो एड्रेस बताया था, वहाँ पर सच में स्टोरेज कंटेनर्स हैं। मुझे तो लग रहा है वो सच बोल रहा है। अगर तुम्हारे पास टाइम है तो हमें वहाँ जाकर चेक करना चाहिए। जेहो कहता है, मुझे क्लासेस के लिए जाना है। अब अंदर आने के बाद मिनवू जुनसंग से पूछता है, क्या तुम दोनों मेरा ऑफ़र एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हो? जुनसंग कहता है, तुम झूठ तो नहीं बोल रहे हो ना? क्या वहाँ पर सच में पैसे हैं? मिनवू कहता है, मैं सच बोल रहा हूँ। जुनसंग कहता है, अगर तुमने हमारे साथ कोई भी गेम खेला तो तुम्हारे लिए ठीक नहीं होगा, तुम्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। दूसरी तरफ़ से उनका नेबर देख रहा था कि उनके घर से कौन निकल रहा है। वो देखता है कि दोनों घर से निकल चुके थे। सुवैन ने उसको बता दिया था कि उन दोनों ने किसी को पकड़ कर रखा है और वो लोग आपस में सारे पैसे बांटने वाले हैं, यानी कि जिसकी किडनैपिंग हुई है वो भी इस प्लानिंग में मिला हुआ है। अब ये बात वो दोनों पुलिस वालों को बता देते हैं। वहीं पर सुवैन का भाई भी था, जो एक्चुअली में एक ऑफिसर था। उसका भाई उससे पूछता है, क्या तुम सच बोल रही हो? क्या सच में तुमने किडनैपिंग देखी है? सुवैन कहती है, हमारे बाजू वाले घर में दो लोगों ने एक को बाँध के रखा है।
उसका भाई पूछता है, तुम्हारे पास कोई प्रूफ है क्या? सुवैन कहती है, मैं उनके घर के अंदर गई थी, बिल्डिंग का मास्टर की लेकर, और थोड़े दिन पहले उनके घर के अंदर से लड़ाई की आवाज भी आ रही थी। उसका भाई कहता है, तुम किसी और के घर में बिना परमिशन गई? सुवैन कहती है, उन दोनों ने एक बंदे को बंद करके रखा है, यहाँ पर कौन सी बात ज्यादा इम्पोर्टेंट है? उसका भाई कहता है, कुछ ही दिनों में तुम्हारे पुलिस रिक्रूटमेंट का इंटरव्यू आ रहा है, तुम्हें उस चीज पर ध्यान देना चाहिए, बाकी की चीजों पर नहीं। तो सुवैन कहती है, मेरे आंखों के सामने सब कुछ हो रहा है और मैं चुपचाप नहीं बैठ सकती हूँ। इस तरफ जेहो मिनवू के नाम पर एक बर्नर फोन खरीदता है ताकि वो मिनवू की मॉम को कांटेक्ट कर सके। और दूसरी तरफ जुनसंग उसी कंटेनर यार्ड के पास पहुंच गया था जिसके बारे में मिनवू ने बताया था। मिनवू ने कहा था कि उसके ऊपर डब्ल्यू एन लिखा है। काफी देर तक ढूंढने के बाद उसे वो कंटेनर मिल जाता है, लेकिन वो देखता है कि वहाँ पर तीन लॉक लगे हुए थे। उसी टाइम पर वहाँ पर एक आदमी आ जाता है जो एक्चुअली में इस एरिया का मैनेजर था। वो उससे पूछता है, तुम यहाँ पर क्या कर रहे थे? अगर तुम्हें अपना कोई भी सामान रखवाना है तो तुम्हें ऑफिस में आना चाहिए था। फिर वो पूछता है, तुम्हें क्या स्टोर करवाना है? अगर तुम्हें कोई भी इलीगल सामान रखना है तो हम वो सब नहीं रखते हैं। तभी जुनसंग वहाँ पर राइफल नोटिस करता है। फिर वो पूछता है, क्या हम यहाँ पर कोई पर्सनल आइटम रख सकते हैं क्या, जैसे कि कोई सेफ हो गया? तो वो आदमी कहता है, यहाँ पर बहुत सारे सेफ हैं और तुम जिस कंटेनर को देख रहे थे वो कंटेनर भी एक सेफ है। अगले सीन में हम मिनवू की मॉम को देखते हैं जो पैसे लेकर निकल गई थी। उसी टाइम पर योंगो उसको फॉलो करने लग जाता है। उस बैग को लेकर वो एक स्टेशन के अंदर आ जाती है जहाँ पर जेहो ने उसे बुलाया था, यानी कि जेहो ने जुनसंग से झूठ बोला था कि वो कॉलेज जा रहा है। वो जैसे ही अंदर आती है तो जेहो उसे मैसेज करने लग जाता है। वो मिनवू की मॉम से पूछता है, क्या तुम यहाँ पर अकेले आई हो? तो वो हाँ बोलती है। जेहो कहता है, मुझे तुम पर भरोसा नहीं है, अगर तुम सच बोल रही हो तो तुम्हें इस बात को प्रूव करना होगा। अभी जो ट्रेन आ रही है तुम्हें उस ट्रेन के अंदर जाना होगा, तुम्हारे ऑपोजिट वाले प्लेटफॉर्म पर, और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मिनवू की जान चली जाएगी। अब ये सुनते ही मिनवू की मॉम भागने लग जाती है। भागते भागते वो ट्रेन के अंदर घुस गई थी। तभी जेहो मैसेज करके कहता है, तुम्हें अगले स्टेशन पर उतरना होगा, लेकिन तुम्हें ट्रेन के पहले डब्बे और पहले डोर से उतरना है। वो उन्हें जानबूझकर भगा रहा था। अब ये सुनकर मिनवू की मॉम दोबारा से भागने लग जाती है। अब धीरे धीरे करके वो उन्हें बाकी के डायरेक्शंस देता है। वो जानबूझकर उनको भगा रहा था ताकि वो पता लगा सके कि उसके साथ पुलिस या फिर बाकी के लोग तो नहीं आए हैं। वो बार बार डायरेक्शन बदल दे रहा था और कह रहा था कि अगर तुम नहीं पहुंची तो मिनवू की जान चली जाएगी। एक टाइम तो ऐसा आता है कि वो भागते भागते वहीं पर गिर जाती है। फिर लास्ट स्टेशन पर पहुंचकर वो कहता है, मेरे मैसेज का वेट करो। उसी टाइम पर हम देखते हैं जेहो उनके बाजू में आकर खड़ा हो गया था। तभी वो कहता है, पैसों से भरे बैग को अगले ट्रेन के रैक पे रखकर उतर जाना। जैसे ही ट्रेन आता है तो जेहो ट्रेन के अंदर जा चुका था, लेकिन मिनवू की मॉम वहाँ से जरा भी नहीं हिलती। उनको बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ गया था।
जेहो देखता है कि वो ट्रेन में चढ़ ही नहीं रही है। उसे समझ में नहीं आता कि आखिर ये करना क्या चाह रही है। जेहो उसे मैसेज करके पूछता भी है कि क्या तुमने पैसे रख दिए, लेकिन वो कोई जवाब नहीं देती, इसलिए जेहो को मजबूरन ट्रेन से उतरना पड़ जाता है। वो वहाँ से उनको छुपकर देख रहा था। अब क्योंकि वो रिप्लाई नहीं कर रही थी, इसलिए जेहो उनको कॉल करता है और पूछता है, जैसा मैंने तुमको करने के लिए कहा था तुमने वैसा क्यों नहीं किया? तो मिनवू की मॉम कहती है, इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि पैसे लेने के बाद तुम मिनवू को छोड़ दोगे। जेहो कहता है, तुम चाहती क्या हो कि मिनवू की जान चली जाए? तो मिनवू की मॉम कहती है, अगर तुमने मिनवू को टच भी किया तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। इतना बोलकर वो चिल्लाने लग जाती है और कहती है, मुझे पता है कि तुम मुझे छुप कर देख रहे हो। अब वो जेहो को ढूंढने लग जाती है और कहती है, जब तक मुझे प्रूफ नहीं मिल जाएगा कि मिनवू जिंदा है तब तक मैं तुम्हें पैसे नहीं दूंगी। जेहो को लगता है वो वहाँ से जा चुकी है, लेकिन वो जैसे ही पीछे मुड़कर देखता है तो वो वहीं पर खड़ी थी। फोन की आवाज सुनकर वो समझ गई थी कि जेहो उसके आसपास ही है। वो उसको ढूंढने लग जाती है, लेकिन तब तक वो वहाँ से जा चुका था। वो जैसे ही स्टेशन से बाहर निकलता है तो देखता है बहुत सारे लोग मिनवू की मॉम को फॉलो कर रहे थे। वो समझ जाता है कि वो यहाँ पर अकेले नहीं आई थी। इस तरफ हम जुनसंग को देखते हैं जो जेहो को मैसेज करके बताता है कि उसे वो कंटेनर मिल चुका है। अगले सीन में मिनवू की मॉम डायरेक्टर से मिलने के लिए आई हुई थी। वो उसे कहती है, तुमने मुझसे कहा था कि मुझे पुलिस वालों के पास जाना चाहिए, तो अब तुम मुझे मना क्यों कर रहे हो? डायरेक्टर उससे कहता है, मैं तुम्हारे हस्बैंड से 20 साल पहले मिला था। तुम्हारे हस्बैंड की कंपनी बैंकरप्ट होने वाली थी। उस टाइम पर उसकी कंपनी को मैंने बचाया था और अब उस कंपनी में इलीगल एक्टिविटीज चलती है। ये बिजनेस बहुत बड़ा हो गया है, यहाँ तक कि बाकी कंट्रीज में भी फैल चुका है। तुम्हें पता है हमारी कंपनी इतने फायदे में क्यों है? क्योंकि वहाँ की सारी एक्टिविटीज सीक्रेटली हैंडल की जा रही है। और जब तुम मुझसे हेल्प मांगने के लिए आई तो मैं तुम्हारी हेल्प करने के लिए तैयार हो गया, क्योंकि मुझे डर था कि तुम हमारा सीक्रेट दुनिया वालों को बता दोगी। इसीलिए तुम मिनवू का किडनैपिंग केस पुलिस वालों को नहीं बता सकती हो, क्योंकि अगर एक बार पुलिस इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो गया तो सब कुछ बाहर आ जाएगा। और रही तुम्हारे बेटे की बात, तो हम उसे किसी भी कीमत पर ढूंढ के निकालेंगे और अगर तुम्हारे बेटे को कुछ हो गया तो हम उसके किडनैपर्स को नहीं छोड़ेंगे। मिनवू की मॉम कहती है, तुम्हें क्या लगता है मुझे तुम पर भरोसा करना चाहिए? एक बार तुमने मेरा भरोसा तोड़ दिया है। तो डायरेक्टर कहता है, जैसे तुम्हारा बेटा तुम्हारे लिए इम्पोर्टेंट है वैसे मेरा बिजनेस मेरे लिए इम्पोर्टेंट है। वो जैसे ही वहाँ से बाहर आती है तो योंगो उनसे कहता है, मुझे उन सारे दोस्तों के नाम चाहिए जिसके साथ मिनवू जा सकता है। मिनवू की मॉम कहती है, रिसेंटली वो हाई स्कूल रियूनियन में गया था, मैं तुम्हें तीन दिन का टाइम देती हूँ, मिनवू को जिंदा ढूंढ कर निकालो। अगले सीन में जुनसंग आकर जेहो से पूछता है, तुम इतने टाइम तक कहाँ थे? तुमने मेरे मैसेज का रिप्लाई भी नहीं किया और तुमने मुझे यहाँ पर क्यों बुलाया? जेहो कहता है, ये वही जगह है जहाँ से मैं मिनवू की मॉम को कॉल करता हूँ। आज सुबह ही मैंने उन्हें कॉल किया था और कहा था वन बिलियन लेकर आने के लिए, और आज वही पैसे मैं लेने के लिए गया था। जुनसंग कहता है, तुम मुझे कुछ बताते नहीं हो, तुम मुझे बिना बताए पैसे लेने गए थे और तुम्हें पैसे मिले क्या?
जेहो कहता है, मैंने सब कुछ प्लान के अकॉर्डिंग किया, लेकिन अचानक से लास्ट मोमेंट पर उनको क्या हो गया पता नहीं। उसने मुझे पैसे दिए ही नहीं। वो मुझे बोलने लगी कि वो पैसे तभी देगी जब उसे प्रूफ मिलेगा कि मिनवू ज़िंदा है। फिर वो कहता है, मुझे ऐसा लग रहा है इन सब चीजों के पीछे कोई और भी है। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा था जो मिनवू की मॉम को फॉलो कर रहे थे। जेहो कहता है, इस टाइम पर ये सब कुछ वर्क नहीं किया क्योंकि मैं अकेला गया था। इस बार हम दोनों साथ में जाएँगे। जब मैं मिनवू की मॉम से डील करूँगा उसी टाइम पर तुम मिनवू का वीडियोस बना सकते हो ताकि उसे प्रूफ मिल जाए कि मिनवू ज़िंदा है। लेकिन जुनसंग को बहुत गुस्सा आ जाता है, वो उसे मारने लगता है। जेहो कहता है, मुझसे लड़ाई करके कोई फ़ायदा नहीं होगा। अगर हमें ज़िंदा रहना है तो हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है, हमें मिनवू को मारना ही होगा। लेकिन जुनसंग इसके लिए तैयार नहीं हो रहा था। जेहो कहता है, तुम्हें क्या लगता है मेरे पेरेंट्स अब्रॉड में बहुत ही अच्छे से रह रहे हैं? मैंने तो कितने सालों से उनकी आवाज भी नहीं सुनी। फिर वो उसके सामने बैक करने लग जाता है और कहता है, मुझे कैसे भी करके वो पैसे चाहिए। उसी टाइम पर जुनसंग के पास उसकी बहन का कॉल आता है। उसकी बहन रोते हुए बताती है कि उनके डैड हॉस्पिटल में एडमिट हैं। वो जैसे ही वहाँ पर पहुँचता है तो उसकी बहन उस पर चिल्लाने लगती है। वो उसे एक जोर से थप्पड़ लगाती है। वो कहती है, सब कुछ तुम्हारी वजह से हो रहा है। वो बताती है कि डॉक्टर्स ने ये बोला कि उनके डैड का स्टमक पूरी तरीके से इन्फेक्ट हो गया है और साथ ही में ये बताया कि उनके शरीर के बहुत सारे ऑर्गन्स को धोखे से निकाल लिया गया है। जुनसंग पूछता है, ये सब कब हुआ और किसने किया? उसकी बहन कहती है, सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। तुम्हारे गैम्बलिंग कर्ज का पैसा भरने के लिए उनके डैड ने अपने ऑर्गन्स बेच दिए। जब तुम मिलिट्री सर्विस के लिए चले गए तो हर टाइम गुंडे हमारे घर पर आते थे और वो लोग हमें बहुत हैरेस करते थे। फिर जुनसंग जब अपने डैड के पास बैठा था तब उसे याद आता है जब वो मिलिट्री सर्विस के लिए जा रहा था तब उसके डैड ने कहा था, चाहे कुछ भी हो जाए तुम अपना ध्यान रखना और पैसों की टेंशन मत लेना, मैं तुम्हारा सारा कर्ज भर दूँगा और मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। ये सब याद करके जुनसंग बहुत इमोशनल हो जाता है। फिर जब वो बाहर आता है तो वो जेहो से कहता है, जब मैं मिलिट्री सर्विस के लिए जा रहा था तब मैंने एक ही चीज सोची थी कि बाहर आने के बाद मैं कोई भी गलत काम नहीं करूंगा, मैं अपने डैड को let down नहीं कर सकता हूँ। फिर वो कहता है, अगर हम लोगों ने मिनवू की बात मान ली और लास्ट में सब कुछ बर्बाद हो गया तो हम तुम्हारे ओरिजिनल प्लान के अकॉर्डिंग चलेंगे। उस टाइम मैं तुम्हारे रास्ते में नहीं आऊंगा, लेकिन तुम दोबारा से सोच लो, हमें मिनवू को नहीं मारना चाहिए। मैं अपने डैड को दोबारा से डिसअपॉइंट नहीं करना चाहता हूँ, इसीलिए बस एक बार मेरी बात मान लो। इस बार जेहो भी मान जाता है। फिर घर पहुंचकर वो सबसे पहले मिनवू को कबर्ड से बाहर निकालते हैं और कहते हैं, हम तुम्हारे प्लान के अकॉर्डिंग चलने के लिए तैयार हैं, हमें साथ में काम करना चाहिए। उसी टाइम पर उनके दरवाजे पर कोई नॉक करने लग जाता है। पता चलता है कि ये वही ऑफिसर था जो सुवैन का भाई था। उसे देखकर उन दोनों की हालत खराब हो जाती है और इसी सीन के साथ एपिसोड फोर यहीं पर खत्म हो जाता है। अगर आप लोगों को मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.